congress नेता राहुल गांधी लद्दाख के दौरे पर हैं। उन्होंने गुरुवार यानी 24 अगस्त को भी अपने दौरे की कई फोटो शेयर की हैं, जिसमें वे Kargil में सेना के जवानों के साथ नजर आ रहे हैं। इंस्टाग्राम पर शेयर की गई इन तस्वीरों के कैप्शन में congress सांसद राहुल गांधी ने देश की सरहदों की रक्षा करने वाले इन वीर जवानों की सराहना की है। बता दें, राहुल गांधी ने लिखा, हमारी सीमाओं पर भारत माता के बहादुर बच्चे खड़े हैं। भारत माता की खातिर ये किसी भी चुनौती का सामना करने के लिए तैयार हैं। उनकी आंखों में एक बार देखना, उनसे एक बार बात करना या उनके जीवन की एक झलक आपको जीवन भर के लिए प्रेरित करने के लिए काफ़ी है। बता दें, इन तस्वीरों में राहुल गांधी स्थानीय लोगों और बच्चों के साथ बाइक राइडर करते हुए भी नजर आ रहे हैं। राहुल गांधी ने इस दौरान Kargil में स्थानीय लोगों से बातचीत भी की। राहुल गांधी ने कहा कि आजकल लद्दाख के निर्णय देश की ब्यूरोक्रेसी ले रही है, लद्दाख की जनता नहीं। यहाँ बेरोजगारी और महंगाई बढ़ रही है। congress सांसद राहुल गांधी ने कहा कि लद्दाख से सुंदर जगह दुनिया में और कहीं नहीं, यहाँ कहीं भी चले जाइए, हर जगह अपने आप में खास है। लद्दाख के लोग बहुत अच्छे हैं, यहाँ देश और बाहर से लोग आते हैं और यहाँ के लोग उनका बड़े चाव से स्वागत करते हैं। बता दें, इससे पहले मंगलवार को राहुल गांधी लेह शहर से एक मोटरसाइकिल पर सवार होकर करीब 130 किलोमीटर का सफर तय कर प्राचीन मठ और रमणीय दृश्य के लिए पहचाने जाने वाले लामायुरु पहुंचे थे। इसके बाद राहुल गांधी Kargil शहर पहुंचे थे। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए बनी रहिए inkhabar के साथ।